सूखे मेवे का नाम लेते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले काजू बादाम किसमिस का ख्यालाता है लेकिन आज हम बात कर रहे हैं चिरॉन जी की अगर आपको सर्दी जुकाम और सिर्दर्द की समस्या है तो आप चिरॉन जी का सेवन दूद में पका कर सकते हैं चिरॉण जी की पत्ती का अर्क अर्थ्राइटिस और सूजन को कम करता है। साथ ही इसकी पत्तियों के अर्क में एंटिडायोटिक प्रॉपर्टी पाई जाती है। इसलिए डायोटिस की मरीज इसके सेवन से गुलकोस लेविल को कंट्रोल में रख सकते हैं। चिरॉण जी डबलू वीसी को बढ़ाने का भी काम करता है। जिससे आपके इम्मिन सिस्टम स्ट्रॉंग होती है। चिरॉण जी में लग्जिटेटी प्रॉपर्टी पाई जाती है। जो मल त्यागने में मदद करती है। चिरॉण जी के सेवन से स्किन ग्लोइंग बनी रहती है। साथ ही इसका तेल दाग दभों को दूर करने में हल्प करता है। चिरॉण जी का सेवन प्रेगनेट वूमेन और एक्टेन वूमेन को नहीं करना चाहिए। चिरॉण जी की पत्तियों में एंटी माइक्रोबियल और एंटी बैक्टेरियल गुण पाये जाते हैं। जिसका यूज घाओ के उप्चार में किया जाता है। ये पुर्सों के रिप्रोड़क्टिव सिस्टम को ठीक करता है। वुडियो अच्छे लगी तो लाइक सेर और सस्क्राइब मिलते हैं नेक्स्ट वुडियो में।